तो नमस्कार साथियों मैं योगेश एक बार फिर से स्वागत करता हूँ आप सबी का आपके अपने यूट्यूब प्लेटपॉर्म टीचर्स स्पोटलाइट बाय जारेफ अपड़ा पे जैसा कि मैंने आपको जानकरी भी दी थी और आप लोग को पता भी चल गया होगा कि सर EMRS की जो एक्जाम डेट से हमारी अल्रेडी अनाउंस हो चुकी है अब सर एक्जाम की डेट हमारी अनाउंस हो चुकी है मैं एक बार आपको वापिस से बता देता हूँ कि सर हमारी जो एक्जाम डेट है क्या होने वाली है सर एक्जाम डेट हमारी होने वाली है कि sir exam की date finally जो है हमारी आचुकी है जिसका सभी को इंदजार था एक संशे वाली स्थिति बनी हुई थी कि sir पता नहीं एक KBS का notification हमारे पास आया है उनके director का अब पता नहीं उसमें कितनी सच्छा ही है we were not aware but yes EMRS की official website से sir क्या हो चुकी है पुष्टी पूरी पूरी हो चुकी है कि बिल्कुल आपका जो exam है होने वाला है 16, 17, 23 और 24 December को ठीके जी अब sir exam हमारा होने वाला है तो sir इन exam से जुड़े वे कुछ हमारे पास sir doubt है कि sir क्या चीज़े होने वाली है क्या negative marking होगी या नहीं होगी exam online होगा या offline हमारा होगा है ना किस-किस shift में हमारा exam होगा क्या TGT PGT किसे हमने दोनों से form बढ़ा है क्या वो एक दिन में होगा तो पूरा का पूरा चांप्लीट डाउट है ना जो scenario है वो आपके सामने जो है आज मैं रखने वाला हूँ शुआ चैनल पे फरस्ट थाइम अगर विजिट किया है तो सर क्या करना है teacher's spotlight नाम का अपना चैनल है जाना है सबस्क्राइब करना है ठीक है तो पूरा सका पूरा सा embaixo मैं आप लोग को बताता हूं कि सर क्या चीजें हैं और क्या नहीं है सबसे पहले बात करेには सर, exam date की बारे में, exam date, sir, exam date हमारी कब है? कर 16, 17, 23 और 24 बिसमबर, पहली बात. सर, दूसरी बात करे है, कि sir, exam हमारा online होगा, यह exam हमारा offline होगा, कि sir, बिलकुल जो है, आपका exam क्या होने वाला है, आपका exam होने वाला है, offline. पूरा पूरा साफ साब बोला गया है कि सर एक्जाम जो है आपका OMR based होगा OMR sheet आपको provide करे जाएगी offline होगा सर ये भी आपको एक जानकरी दी गई है कि सर चार दिन हमारा exam है और एक दिन में दो shift हमारी चलने वाली है ठीक है सबसे बड़ा सर जो doubt work की स्थिति बनी वी है कि सर क्या negative marking है exam में बिल्कुल मैं आपको बताना चाहूँगा बिल्कुल हमारे पास जो है negative marking नेगेटिव मार्किंग बिल्कुल है है कितने के से 0.25 marks के आपके पास नेगेटिव मार्किंग यहां पर देखने को मिलेगी डरने वाली बात नहीं है डराने रहा हूं सर मेरे जम्मेदार ही है आप लोग को थोड़ा सा इनफॉर्म करना भीफूर यू विल अपियर इन दी एक्जाम ठीक है अब सर बात करें करना क्या है देखो मोटा मोटा मैंने हर बार आपको बताया है कि सरेक हमारा जनरल पेपर है कि सरेक हमारा क्या है है ना जैसे साइन्स वाला हो गया या जो भी किसी भी चीज में अपने टीजटी पीजटी से बढ़ा है और नहीं भी पढ़ाई है तो सर पढ़ाई करना शुरू कर देना है बैठना नहीं है जगने का समय है सोने का समय था वो चला गया है अब ठीक है सर जर्णल पेपर में हम पीजिटी में दस नंबर की है पीजटी में 20 नंबर की है ठीक है सर हमारे पास इसके अलावा होता है नपी सर अमारी 5 नंबर के आजाती है नैशनल एड़्यकेशन पॉलिसी इसमें हमारे एक एड़ुकेशन अफ्ट भी आते हैं एक एक एक्स्पेरियंशल बेस इतना सारे जो marks है वो carry करता है, guys कम नहीं होते है marks, तयारी sir, सभी को पता है, आपके अपने इस channel पर पूरी तयारी journal paper की sir, चली रही है, है ना, पूरी जो preparation है, करवा रहे हैं, आपको free of course, journal paper की, sir, subject में क्या करें, subject वाला है, कि sir, for example, अगर आपने PGT से form fill करा है, sir, PGT से करा है, जैसे आपने PGT history से, for example, form fill करा, तो sir, आपको थोड़ा सा graduation तक, although करना क्या है, sir, आपको focus अपनी NCRT पे रखना है, उससे best book तो sir, I don't think होती होगी, humanities के लिए, है ना, ठीक है, NCRT पे, sir, फिर भी अगर आपको लगता है, कि इतना जादा नहीं है, पूरा का पूरा, पढ़ाना तो, obviously, आपको यहीं है, sir, यह तो हमें पढ़ाना भी नहीं है, जब हम PGT बन जाएंगे, you have to teach this only, sir, करना क्या है, अब करें क्या, sir, आपके जो भी previous year, previous year के जो paper है, क्या है, sir, previous year के paper, sir, कौन से, हमारा KVS का exam का उठा लो, sir, आप NBS का उठा लो, sir, आप DHHSB का उठा लो, है ना, साथ में, साथ में, जैसे हमारा BPSC का हुआ, या कोई भी teaching exam, कोई भी state का हो रहा है, तो उसका आप, sir, main subject वाला paper उठा के solve भी करोगे, ना, तो definitely, sir, हमारी जो है, नईया जो है, पार हो जाएगी, और practice question के लिए, sir, फिर आपको करना ही है, तो ये थोड़ा सा सिनारी है, जो आपको देखना है, किन बातों का आपको ध्यान लगना है, depression में नहीं जाना है, anxiety अपने अंदर नहीं लेके आना है, exam से पहले, और थोड़ा सा अगर अपन पढ़ेंगे ना, तो sir, definitely होगा, वो दिन दूर नहीं, जितनी जल्दी हमारा EMRS का exam हो रहे है, वो तो unfortunately वीच में stay लग गया था, तो sir, आपका जो January, February जब तक पूरे पूरे चांसे हैं कि sir, आपकी नौकरी लग भी जाए, और सारी चीज़ें आपका हो भी जाए, ठीक है, तो I hope आपको थोड़ा बहुत समझ मेया होगा, करना है, और sir, नहीं अगर अभी तक त्यारी करी है, तो क्या कहां जाओगे sir, Teachers Spotlight नाम का अपना चानल है, जाना है, सब्सक्राइब करना है, पूरा Journal Awareness का sir, आपका content आपको महापे मिल जाएगा, और जो Teachers Spotlight sir, अपना चानल है आपके लिए बहुत अच्छा प्लान आउट कर रहा है, तीन-चार दिन में सर आपको एक good news मिलने भी वाली है अपने चानल से, ठीक है जी, तो ये छोटी चीज चीज थी, I hope आपको समझ मेहा होगा, पसंद आया होगा, if you like the session, तो comment आपको करना है, कोई भी अगर आपको कोई doubt होता है, तो बिल्कुल I will try to give you answer, तो मिलते हैं, next session में, तब तक के लिए, thank you so much, शुकरिया, धन्यवाद